हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपका ABCD sab kuch Channel में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान। दोस्तों, अगर आप भी bathtub fitting करना चाहते हो या फिर आप अपने घर में लगाना चाहते हो तो ये Video आप लोगों के लिए है, क्योंकि ये Video में ऐसा ऐसा इन्फॉर्मेशन बताऊंगा ताकि आपका कभी गलती ना हो, आप भी आपका लुकिंग जो है वो काफ़ी खूबसूरत लगे। तो चलिए ज़्यादा बकवास ना करते हुए अपने Video में बताते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपको हाइट बताने वाले है bathtub का, मतलब आपका टाइल्स लगने से पहले कितना होना चाहिए, बाद में कितना होना चाहिए, इस सब आपको समझना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, हमारा जो है यहाँ पर 21 इंच है, ओके। बट ये 21 इंच आप मत देखिए, आपका टाइल्स कितना आता है वो आपको ध्यान देना है। और आपका ज़्यादा से ज़्यादा 18 इंच होना चाहिए और कम से कम जो है 16 इंच, 16 इंच से नीचे मत करिएगा, अच्छा नहीं लगेगा। और 18 इंच से ज़्यादा मत करिएगा तो वो भी अच्छा नहीं लगेगा, ख़राब दिखेगा, ठीक है, ज़्यादा हाइट हो जाएगा। आप जो है आपका जो नल रहता है ना, bathtub लगाएंगे तो नल देना आपको ज़रूरी है। तो ये नल आप कहाँ पर देना चाहेंगे ये भी आपको ध्यान देना है। देख लीजिए ये जो है अपना सर है, मतलब जहाँ पर नल लगा है वो पैर का साइड है और इस साइड सर लगने वाला है, ठीक है। तो ये तो आप यहाँ पर सबसे बेस्ट होता है नल देने में, बाकी और एक जगह भी होता है पोजीशन, अगर आपको ऐसा लगता है तो इस साइड आप दे सकते हो, ठीक है, ये साइड भी आप दे सकते हो। बाकी यहाँ पर सबसे बेस्ट रहता है, और चाहे तो यहाँ पर भी आप दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये दोनों जगह में आपको जहाँ ठीक लगे। बाकी एक चीज़ है नल का हाइट, नल का हाइट हमेशा ध्यान से दीजिएगा, मतलब bathtub का टॉप लेवल से इसका हाइट जो कितना होता है, इसका जो हाइट होना चाहिए आपका 12 इंच से लेके हाईएस्ट 15 इंच, मतलब bathtub के टॉप से यहाँ से 12 इंच से लेकर 15 इंच होना चाहिए, इससे ज़्यादा मत करिएगा 15 इंच से, ओके। और एक चीज़ इसका जो आपका देख रहे हो यहाँ पर, ये मेरा वॉल मिक्सर लगा है, मतलब two in one wall mixer लगा है, 12 इंच में लगा है और 6.5 इंच डिस्टेंट है, ओके। अब जो हम आपको बताएंगे ना दो चार चीज़, जैसे कि ये देख लीजिए bathtub का यहाँ पर इस साइड में तीन साढ़े तीन इंच जैसा गैप दिया हूँ, मतलब थोड़ा ज़्यादा दिया हूँ। क्यों दिया हूँ मालूम है? मतलब एक तो आपका सीमेंट मसाला जो है आप इसमें अच्छे से फील कर पाएंगे, ओके। और एक जो है थोड़ा सा टाइल्स लगेगा इतना तो आपका क्या है थोड़ा चौड़ा हो जाएगा जगह, ये भी आपको अच्छा लगेगा। दूसरा चीज़ जो है यहाँ पर देख लीजिए आप, इस साइड जो पैर के साइड है, ठीक है, यहाँ का जो आपको डिस्टेंस अगर देखेंगे ना, यहाँ पर मेरा साढ़े तीन इंच से ज़्यादा है, हल्का सा, मतलब साढ़े तीन इंच ही है समझ लीजिए, ओके। लेकिन इस साइड आप देखिए 2 इंच भी सही तरीके से नहीं है, इतना कम क्यों दिया हूँ। और इधर देख लीजिएगा आप साढ़े पाँच इंच मिलेगा आपको, एक जगह दिखाऊंगा। यहाँ पर कम इसलिए दिया हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरा नल लगने वाला है, ओके। आप ये चीज़ आप देख लीजिए, ये जो मेरा नल है ना, अगर इसका पानी bathtub में डायरेक्ट गिरना चाहिए, इसके ऊपर नहीं, ओके, इसलिए ये साइड लगा कर दिया हूँ। अगर ये भी साढ़े तीन इंच रख देता ना तो पानी यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ समझाता हूँ मैं आपको, ये जो मेरा साढ़े तीन इंच है ना, अगर यहाँ नल रहता तो ये मैं साढ़े तीन इंच नहीं रख पाता, अगर इतना रह जाता तो क्या होता, इसका पानी इसके ऊपर गिर जाता। तो इसका पानी डायरेक्टली batth tub में गिरना चाहिए। तो ये batth tub में गिरने के वजह से इसको जो है अब जहाँ पर भी नल रहता है वो आपका थोड़ा साइड होएगा। जैसे कि यहाँ आप देख लीजिए मेरा इस चीज़ जो है मेरा ये साढ़े पाँच इंच है, ओके। तो मेरा जो है पानी कम से कम नौ इंच, दस इंच, आठ इंच में गिरता है। तो ऐसे हिसाब से रखिए आप, ध्यान देकर नल रखिए और फिटिंग करना चाहिए ताकि आपका बाद में कभी प्रॉब्लम ना हो, ये चीज़ हमेशा ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर दो चीज़ हम बताएंगे, काफ़ी अच्छा चीज़ है, ओके। और उससे पहले अगर Channel को Subscribe नहीं किए हो तो Channel को Subscribe करिए, जरूर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा बहुत सारा Video Plumbing से रिलेटेड आपके पास मिलता रहेगा, ओके। तो यहाँ पर चलिए जो हम बताने वाले हैं, अगर आप कभी भी फिटिंग करते हो तो हमेशा ये चीज़ का आपको ध्यान देना है। यहाँ दो चीज़ का, एक अगर आप मतलब batth tub में दो चीज़ गलती कर देते हैं बहुत जगह में और स्क्रैच हो जाता है, आपका ख़राब दिखने लगता है, ओके। तो ये दो चीज़ जो है यहाँ पर देख रहे हो आप, इसका पहले सफाई, मतलब ये जो batth tub के ऊपर का सफाई, ये इस चीज़ का मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ओके। यहाँ पर जो बात हो रहा है देख लीजिए, एक है आपका जाकूजी स्टाइल, ये जो आप देख रहे हो, ये जो ये मेरा फेस है, ये जो मैं फिंगर दे रहा हूँ, हाथ दिखा रहा हूँ, इसका लेवल में पूरा नीचे टाइल्स लगने वाला है, ओके। कहीं कहीं पे क्या करते हैं, इसका जो सिस्टम है ना, मतलब ये batth tub लगाने के बाद इस साइड जो है बांधकाम एक्स्ट्रा करते हैं। ये देख लीजिए मेरा यहाँ पर मतलब जो batth tub है उससे भी मैं डेढ़ इंच अंदर रखा हूँ, ये जो है मेरा डेढ़ इंच है, कम से कम एक इंच भी है चलेगा। क्यों रखूँ? क्योंकि बाट ये टाइल्स जो लगी है मेरा इसका लेवल में लग जाएगा, इसका लेवल में लगेगा और पूरा स्ट्रेट, मतलब batth tub जो है आपका काफ़ी खूबसूरत दिखने वाला है। ये बहुत जगह में इसका मतलब बाहर बांधकाम करते हैं और यही चीज़ ख़राब कर देते हैं, बाहर बांधकाम करके मतलब चार इंच जैसा ऐसा बढ़ा देते हैं और इतना गंदा दिखता है वो, मत पूछिए। तो ये चीज़ आपको कभी नहीं करना है। थर्ड लास्ट जो है आपका, ये जो आप देख रहे हो ना, यहाँ पर आपको अच्छे से दिखाता हूँ, देख लीजिए। कभी भी काम करते हो साइड में भी जो है ना आपका मसाला बिल्कुल रहना नहीं चाहिए। क्यों नहीं रहना चाहिए? अगर कभी भी रहता है, जब भी आप टाइल्स लगाएंगे उसका नड़ेगा और वो छेनिया थोड़ा मारेंगे और ये मारेंगे, हैंड मारेंगे, कुछ भी मारेंगे तो वहाँ स्क्रैच हो सकता है। अगर फाइबर का रहेगा तो स्क्रैच होएगा, अगर अदरवाइज किसी का रहेगा तो वो थोड़ा सा वहाँ टूट भी सकता है। तो ये चीज़ का हमेशा ध्यान दीजिएगा। मैं सिर्फ इस साइड का सफाई का नहीं बात कर रहा हूँ, पूरे चारों साइड का सफाई। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए पूरा क्लीन है चारों साइड मेरा, इस सब दिखाना ज़रूरी नहीं है, फिर भी हल्का सा दिखा देता हूँ, देख लीजिए मतलब पूरा क्लीन है। जहाँ जहाँ टाइल्स लगेगा वो बिल्कुल भी आपको ध्यान देना है। ये जब भी आप प्लम्बर फिटिंग करते हो तो प्लम्बर को ही ध्यान देना है, ये टाइल्स वाला ये नहीं ध्यान दे सकते, ओके। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों इसका फिटिंग का भी Video लाऊंगा, कैसे फिटिंग करेंगे आप batth tub पूरे ध्यान से वो भी। और Video को प्लीज़ एक ज़रूर लाइक कर दीजिए और कमेंट शेयर Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। बाकी हमारा एक न्यू Channel है, अगर Subscribe नहीं किए हो तो अभी तक उसे Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स का टॉप में मिल जाएगा। बाकी आपका जो Video के ऊपर और एक Video आ रहा है, ये गर्म पानी ना होए गर्मी में, अगर नहीं देखे हो तो ये भी ज़रूर देख लीजिएगा। और हमारा नया Channel को ज़रूर Subscribe करिएगा। Thank you, धन्यवाद। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।